तो हेलो तोस्तो मिल्क हाउस के एक और नए वीडियो पे स्वात करता हूं आप सभी का आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ अपनी बर्सीम की फर्स्ट कटाई जो आज मैंने शुरू करी है यह देखिए मैंने लगवग थोड़ा ही मानिये मैंने कटिंग किया है और मेरे साथ यह दोनो एक और एक राधा यह देखिए यह दोनो मेरे साथ हैं वर्सीम की कटाई करना आए हैं दोनो और यह देखिए इस उडियो में मैं आपको फार्म नहीं दिखाने वाला हूँ मैंने अभी दो बोरी कटिंग किया है यह देखे और दो बोरी यह देखे जो फीड होता है उस बोरी यह मैंने पैक कर दिया है और अभी बज रहा है सामके पांच और कुछ इस तरीके से तयार हुआ है हमारा बरसीम का खेद यह देखे कहीं पर बड़ा चुटा दीख रहा होगा आपको जब इसकी फर्स्ट कटाई हो जाएगी तब इसका ग्रोथ बहुत सही से हो जाएगा पुरा ब्राबर लेबल पर आ जाएगा एक दम इसमें खाली हमको पानी और खाट डालना पड़ा एक बार इसके बाद फिर से यह लह लहा उठेगा कुछ 15 से 20 दिनों में और यह अभी बहुत चोटा है तयार हो रहा है कि देखिए पूरा बर्सी में बर्सी में लगा है हमारे खेत में और बाकियों को खेत में गेहूं लगा हुआ है यह देखिए गेहूं सरसो सब लगा हुआ है और हमारा हमारी खेत में गयों के लिए चारा लगा हुआ है कि देखिए साम का समय हो रहा है और बसीम की कटाई चल रही है अभी यह देखिए राधा राधा इसको अपना नाम पता है और यह दुनों कब से मेरे सांथ है जब से मैं यहाँ पर आया हुआ हूँ लगबग मुझे आये हुए यहां पर आधा घंटा हो चुका है और आधा घंटा में मैंने दिखाता हूँ कितना कटिंग किया है मैंने यह देखिए मैंने सुचा एक वीडियो बना ही देता हूँ बर्सिम की फर्ष्ट का टाई पर इसके बाद देखते हैं इनका ग्रोथ कैसा होगा किस तरीके से होगा और बहुत सारे भाई हमारे कमेंट करते हैं सामा का मिल को पुछते हैं कितना तो जल्द ही वीडियो आने वाला है उसी पर काम कर रहा था मैं अभी पिछले दो दिन से ठंड काफी ज्यादा होने के करण मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था तो यह वीडियो काफी छोटा रहेगा तो चलिए दोस्तों टाइम ज्यादा भी होने वाला है तो थोड़ा सवर के टिंग करते हैं और चलते हैं अपनी फार्म हाउस की तरफ तो यह वीडियो मैं ही समत करता हूं बिता हूं नेक्स लोग में से कुछी प्राई प्राई